पिछले 1 महीने के ऊपर, मतलब 33 दिवस बीत चुके हैं। ये हमारे घर के बच्चे और बच्ची लोगों ने, जो हमारे डॉक्टर है, छात्र छात्रा, लगातार खुले आसमान के तले ये धूप बारिश को मुकाबला करते हुए आज तक अपना आंदोलन जारी रखी। मेरे तरफ से मैं एक बार नहीं 100 बार बंगाल के प्रधानमंत्री, ए, बंगाल के मुख्यमंत्री जी ममता बनर्जी के पास ये गुहार लगाते रहे कि एक बार कम से कम आंदोलनकारियों से मिलने से आसमान तो नहीं टूट पड़ेगी ना। दुख की बात यह है कि मुलाकात तो करने गई, जरूर गई, लेकिन चालाकी छोड़ के नहीं गई। यह हथकंडे की क्या जरूरत थी? डॉक्टर की जो आंदोलन छात्रों ने खुले आम 5 मांगे रखी थी, एक मांग अगर पूरा करती, अरे कलकत्ता के पुलिस कमिश्नर को अगर पद से हटा दिया जाते तो क्या आसमान टूट पड़ते, भूकंप हो जाते क्या बंगाल में? सुनियोजित तरीके से आंदोलन को तोड़ने के लिए एक के बाद एक हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। ये आंदोलनकारियों की दृढ़ता, उनकी तेज, उनकी ईमानदारी के सामने ममता बनर्जी सर झुका रही है, लेकिन चालाकी से वो हटे नहीं। 5 मांगे के अंदर क्या 2-4 मांग अगर पूरा कर देते तो हर्जा क्या थी, हानि क्या थी? ये आंदोलन डॉक्टरों को दिखाना चाहते हैं आम लोगों की निगाहों में ये वो दोषी है, मैं नहीं, मैं तो भला अच्छा करने जा रही है, लेकिन देखो आंदोलन डॉक्टरों ने बाहर से किसी को उकसा, उकसाने के चलते हमारा जो ये प्रयास ये प्रयास में सहमत नहीं दिखाते। तो ये एक चालाकी है, सरासर ममता बनर्जी की ये चालाकी है। ये चालाकी छोड़े और आंदोलन छात्रों के साथ खुले आम आमने सामने बैठ के जल्द से जल्द फैसला लिए फैसला लीजिए, यही हमारी तरफ से मांग होगी और कुछ नहीं। हो गया कैंसर, ममता बनर्जी अभी उसमें आके बार्नल लगा रही हैं। बार्नल में ये घाव नहीं सुखाने वाले हैं, ये कैंसर में कैंसर पकड़ लिए है। इस हालत से निकलने के लिए ममता बनर्जी जो दवा इस्तेमाल कर रहे हैं वो दवा में इसका इलाज, इसका उपचार नहीं हो सकते।